शहर के प्रभाग दिन की अंतरकत आने वाले टीपो सुल्तान चौक की अंतरकत आने वाली गरीद नवासनकर की मुख्य सड़क पर जगा जगा पर जानली वागटी पनी वे हैं जससे रोजाना दुरकट नए हो रही है लेकिन अफसोस के इस और प्रशासर का थ्यांदी है पे दोनों विधर और नापूर में सड़क निर्मान को लेकर एक दूसरे को बदाएते रहे हैं लेकिन क्या सही मायने में शहर की अधीतर मुख्य सड़के बनाए गई है यहां प्रश्ट चिन्र सालगा है जिहां मुख्य सड़कों की पेच बड़े बड़े जानली वागटे ज गटे इतने बड़े है कि बारिश का पानी इसमें बड़े पैमाने पर जमा है इसे मुख्य सड़क से रोजाना हजारों वाहनों का आवा गमन रता है कहीं बस्तिक के नागरी इस जानलीवा गटे में अपनी वाहनों की साथ किरी है अस्पतार में यदि किसी गर्बवती महि ले जाना हो तो इसी सड़क से ले जाना पड़ता है आप सोचिए कि इस मैला को किता तर्थ इन गट्टों से होता हो अब तक कि दर्जन नागरीक इस जान लिवा गट्टों में किर चुकी है इस प्रभागतीन में चार पाश्यत है गोपी चंत कुम्री गनेश कांतुडी परि परिसर के नागरीकों ने बार बार इसकी श्रिकार पाश्यत और मनपा आतिकारी से की है लेकिन उनके द्वारा भी अंदे की की चाली है आकिरकार परिसर के नागरीकों ने इस समस्या को बेसें नियोस से आउक्र कराया और ग्यापन देकर इस समस्या से आउक्र कराया और अ आपको बता दे कि यहां की जो सड़के है काफी लचर हालत हुई है अपने बधाली पे आंसु बहाते हुए यहां की सड़के दिख रही है आप देख सकते कि यहां से जो वहानों का जो आवागमन जारी है कितने गड़े है चोटे बच्चों से लेके बड़े बुजूर्ग औ इनका आवागमन जारी है और देख सकते कितने बड़े बड़े गड़े बने हुए है बारिश का पानी इसमें जमा हुआ है मगर अफसोस की इस ओर नाहीं किसी प्रशासन का सरकार का किसी का ध्यान नहीं है लगता है कि यह जो परिसरे कही ना कही यह नाकुर में है या नही इस तरह की स्थिती बनी हुई है आईए हम सिधा रूख करना चाहेंगे यहां पे कुछ नागरिक यहां पे मौजुद है गरिब नवास नगर के उनसे जानना चाहेंगे उनसे पूछेंगे कि आखिरकार उनको किस प्रकार की दिकोतों का सामना करना पड़ रहा है इस समय मे तो यह हैं यहां पर इतने रोट खराब है किसकी कोई हद नहीं कम से कम यह 15 साल से यह रोट की इस्तिती इसी तरह है कम से कम में परशाषासन से यही गुजारिस चाहता हूँ कि कम से खम जल से जल यह रोट करता काम चालू किया जाए और अभी एक हफ़ता पहले यहां इतन बुरी कंडिसन आई थी क्या जो लेडिस डिलवारी वाली जो पेसद लेडिस थी वो आटो में बैटी वंदिवी नगर चौक से वो ताजबक से आ रही थी तो इस रोट से वो गुजरी तो काफी उसके पेट में इतनी तकलीब हो गई और में को तुरत फोन आया बोले आटो बुले सहजाद भाई यह रोट से गुजरी ती वो लेडिस की भूच ज्यादा तवेत खराब हो गई है तो मेरी परसासन से यही गुजारी से नितिन गटकरी साब से भी यही गुजारी से के जल से जल यह रोट का टटकाल काम आप चालू कराइए बस मैं यही विनंति करके अपने दो सब्सक्राइब यह परेशानी तो काफी दिन से यहां पर चालू है अट मैंने 2020 में मैं लाला ससाने 2020 में मैंने नितिन्दाव साप जी को जाके पालक मंत्री और स्थानिक आमदार है उनको मैंने 2020 को निविदन दिया था रोट उखड़ गया है और यहां पर रोट पी रहे नलोगा और यहां पर 25 साल से चंबर नहीं बन चुके है आज मेरे प्रशाशों को यह कहना जाता हूँ पर लोग पानी से भी मरना चाहेंगे यह तपली का जो प्रभाग के अंदर है आज हमारे प्रभाग के अंदर स्लम मिर्या कहला जाता है आज हमारे प्रभाग क यहां कि पारे में कभी आपने यहां कि जो तीन-टीन चारचार जो पार्शद है क्या उन से इसकी शिकायत की है अभी भी मैंने चेंबर के लिए उनको फ़एंड मंगा हुए यह काम करता है अच्छे के लिए और अच्छे इंसान के लिए काम करना चाहिए उन्होंने और बाखी कोई दिक्कती नहीं यह एरिया उत्तर नागपुर में परभाक कर्मान तीन गरीब नवास नगर से होते हुए टिपल दान चौक और शिवाजी चौक को यह रोड जाता है यहां पर सबसे में शिकायत हमें समयस्य तो काफी है बागी में शिकायत जो हमारी है यह में रोड है इस शेतर का तो यह रोड काफी आप इसको कवर किजिए इस रोड को और यहां देखिए कि काफी बड़े- में जा रही थी वाई जिसका समय आगे चुका था बागी वह इतनी परिशान दिया और यह जब गड़ों में से घुजरी तो उसका दर्द एक्दम बढ़ गया और उसको एमर जैंसी में में हो हॉस्पिटल करना पड़ा हमें मैं तो सरकार से इतना ही चाहूंगा कि भाई यहां के लोगों को जो भी समस्या है उसको जल से जल हल किया जाए और उस पे एक्शन लिया जाए जो भी पोजिशन है आपे चल रही है है उसको विल्कुल खतम किया जाए धन्यवाद इसके लिए पालक मंतरी साब को बहुत जरूरी है यहां की जाओँ आज से नहीं 20 साल से खराब है इसके लिए पालक मंतरी साहब को बहुत जरूरी है कि यह रोड बनाएं तो जनता पालक मंत्री के खिलाप जाएंगी यह चीज अगर उनको समझ में आए तो यह रोट को बहुत जल्दी से जल्दी बनाएं तो दर्श को देखा कि किस तरह के यहां की बदाली हुई है और यहां की जो सडके है काफी लचर हालत हुई है यहां से गुजरना बोले तो कब किसे कौन से अस्पताल में जाना पड़ेगा कौन सी हड़ी टूटेंगी इसके बारे में कोई बता नहीं सकता कई हाथ से यहां पे हुए है ऐसे यहां के नागरिकों ने बताया है एक और नाकपूर स्वच्च सुन्दर है नाकपूर का विकास हो रहा है अंडर ब्रीज बन रहा है बड़े बड़े उड़ान पूल फ्लाई ओर बन रहे है लेकिन अब सोस कि कई जो को सिमेंट के सडके सडक बन रही है लेकिन पिछले 20 साल से यहां गरीब नवाज नगर का यह प्रमुख जो एक सडक है मार है इसमें इतने गड़े हुए है लेकिन उसे कभी बनाया नहीं गया है सिमेंट की रोड की बात बदूर इसके उपर में कई उनने मलबा या कोई गिट्टी डाल कर बोल्डल डार कर इसको पुरी तरह से बन करने का प्रयास भी नहीं किया जिसके चलते ही इन गड़ों के वज़े से कई घटना है रोजाना हो रही है कई वहां चालक वहां चलाते स सही है कि देश को आजाद हो के आज 84-85 वर्ष हो चुके है फिर भी इस देश के नागरिक इस शहर के नागरिक ऐसी बदहाली में पुरी तरह से आजाद नहीं हुई है क्या सरकार क्या प्रशासनी सोर ध्यान देगा और जल से जल गरिब नवाज नगर की इन सड़कों की हाल यूँ ही है गरिब नवाज नगर से क्यामेरा परसन मिनास खान के साथ संजय मीरे बीसे न्यूस नाकपूर